आदेनिय देख जी, यहाँ पर बहुत गुस्सा व्यक्तिक किया गया जितना होसे का उतने कठेर सब्द में गुस्सा व्यक्तिक किया गया उनका दर्द मैं समझता हूँ उनकी मुसीबत और ये गुस्सा मैं समझता हूँ क्योंकि तीर निशाने पर लगा है बस्टा चार पर एजन्सिया एक्सल ले रही है उसको लेकर भी इतना गुस्सा क्या क्या शब्दों का प्रयोक किया जा रहा है आदिन अध्यक जी, दस साल पहले हमारे सदन में पार्लोमेंट में क्या चर्चा होती थी सदन का पूरा समय गोटालों की चर्चा पर जाता था बस्टा चार की चर्चा पर जाता हूता लगातार एक्शन की डिमांड होती थी सदन यही मांग करता है तो लोग उनका देजिए इनके समय में एजन्सियों का सिर्फ और सिर्फ राजनिति गुपियों के लिए उप्रने नहीं दिया जाता है अब आप देखिए उनके काल सहें में क्या हुआ पिये में एक के तहट हमने पहले के मुकामले दो गुने से अधिक केस दर्ज गिये हैं कांग्रेस के समय में एडी ने पांच हजार करोड रुपिये के संपति जब्त की हमारे कारकाल में एडी ने एक लाग करोड रुपिये के संपति जब्त का दूता हुआ माल देना ही पड़ेगा और जिनका इतना सारा माल पकड़ा जाता हो नोटों के देर पकड़ी जाते हो और अधिर बाबू तो बंगाल से आते हैं देखे हैं नोटों के देर रोना ने तो किस-किस के घर में से पकड़ी जाते हैं किस-किस राज्यों में पकड़ी जाते थे यह देश देश यह नोटों के धेश देख देख करके चौक गया है लेकिन अब जन्ता को आप मुरग नहीं बना सकते हैं जन्ता देख रही है कि किस प्रकार से यूपिये सरकार में जो प्रस्ताजार की बाते होती थी उसका टोटल दस पंदरा लाग करोड का रहा है चर्चा होती थी हमने लाखों करोड के घोटाले तो अटकाएं लेकिन उन सारे पैसों को गरीबों के काम लगा दिया गरीबों के खल्यान के लिए अब विच्वलियों के लिए गरीबों को लूटना बहुत मुश्किल हो गया है डारेक बेनिफिट ट्रांसफर जंदन एकाउंट आधार मोबाईल उसकी ताकत हमें पहचानी है तीस लाग करोड रुपय से जादा रकम हमने लोगों के खाते पे सीधी पहुंचे और अगर कॉंग्रेस के प्रधान मंतरी ने कहा था कि एक रुपया भेजते हैं पंद्रा पैसे पहुंचते हैं अगर उस हिसाब से मैं देखूं तो हम जो जो तीस लाग भेजे हैं अगर उनका जमाना होता तो कितना रुपया कहां चला जाता इसका हिसाब लगाईए पंद्रा परसेंट बुष्किल से लोगों के पास पहुंचता बागी सब कहां चला जाता हादिनिया देख जी हमने दस करोड फर्जी नाम हटाए है अभी लोग पूतेन पहले इतना आकड़ा था क्यों कम हुआ आपने ऐसी विवस्ता बनाई थी कि जिस बेटी का जन्म नहीं हुआ जन्म नहीं हुआ उसको आपके यहां से विद्वा पेंशन जाते थे और ऐसे सरकारी योधनाओं को मारने के जो रास्ते थे ने दस करोड फर्जी नाम बंती है यह जो परिशानी है ने इन चीज़ कि अधनिय देख जी हमने कि फर्जी नामों को हटाने से करीब करीब तीन लाग करोड रूपिया फर्जी हाथों में जाने से बचाएं देश की टैस्ट पेर का पाई पाई बचाना और सही काम में लगा इसके लिए हमने जीवन खापा रख रहे हैं अधनिय देख जी सभी राजनितिक दलों को भी सोचने की जरूरत है और समाज में भी जो लोग बैठे हैं उनको देखने की जरूरत है आज देश का दुर्भाग यहें पहले तो क्लास्रूम में भी कोई अगर चोरी करता था किसी की कॉपी करता था तो वो भी दस दिन तक अपना भूंकी से को दिखाता नहीं था आज जो ब्रस्टाचार के आरोब जीन पर सिद्ध हो चुके हैं जो जेलों मैं समय निकाल करके परोल पर आए हैं आज वासिंग बसीन से भी बड़ा कंदे पर लेकर के महिमा मंदन कर रहे हैं ऐसे चोरों का सार्मेजनी घीवन मैं कहा ले जारें चाहें के उद्धियंगधो लेकिन जो सजावो हो चुकी है मैं तो समझता हूं कि आरोब जो हैं उनके लिए तो आप जोख सकते हैं लेकिन जो गुनासित हो चुका जो सजाकार चुके हैं जो सजाकार रहे हैं ऐसे लोगों का महमा मंदन करते हो आप कौन सा कल्चर और देश की अभावी पीडी को क्या प्रेमा देना चाहते हो आप कौन सा रासते हो और ऐसी कौन से आपकी मजबूरी है और ऐसे लोगों का महिमा मंदर किया जा रहा है उनको महान बताए जा रहा है जहां सम्मिधान का राज है जहां लोग संत्र है माने दजी ऐसी बाते बलंबी नहीं चल सकती है यह लोग लिख करके रखें कि जो महिमा मंदर का काम चल रहा है उनका वह अपने अपने ही खात में की चिठी पे सिगनेचर कर रहे हैं लोग आदे देखनी जांच करना कि एजन्सियों का काम है एजन्सिया स्वतंत्र होती है और सम्मिधान ने उनको स्वतंत्र रखा हुआ है और जज करने का काम नयाय दिश्का है और वो अपना काम कर रहे हैं और अदेख जी मैं इस पवित्र सदन में फिर से दोहराना चाहूंगा जिसको जितना जुल्म मुझ पर करना है कर ले मेरी बस्टा चार के खिलाब लड़ाई चलती रहे हैं जिसने देश को लूटा है उनको लोटाना पड़ेगा जिनोंने देश को लूटा है उनको लोटाना पड़ेगा ये मैं देश को इस सदन की पवित्र जगा से वादा करत जिसको जो अरफ लगाने लगाने लेकिन देश को लूटने नहीं दिया जाएगा और जो लूटा है और लोटाना पड़ेगा